अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगती है तो इसे लाइक करें और अभी तक आपने मेरे चानल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें बेल आगन क्लिक करें ताकि आने मारी वीडियो की निटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले आज हम बनाएंगे दि कटोरी आप यूज कर सकते हैं और वही कटोरी से आप मेजर करें इसमें मैंने डाले हैं सॉल्टेड बटर 2 क्यूब अप अनसॉल्टेड भी यूज कर सकते हैं अब इसमें जाएगा पिंच ऑफ हिंग इसे भी अच्छी से मिक्स कर लेंगे गी ग्यास का फ्लेम हमें लो जिस कब से हमने पानी का मेचर किया है वही कफ हमें कप यूज करना है तो 2 กप पानी लीया थो दो कप हमें चावल-का आठा लेना है लोकूуется radioactive फ्लेम पे हमें इसे अच्छे से मिक्स कर देना है यह मिक्स होने के बाद हमें ग्यास आफ कर देना है और इसे पाच मीट के लिए ढगकर रग देना है पाच मीट के बाद इसे हमें एक बोल में निकालना है और यह जो मिक्चर है वो हलका गरम ही होना चाहिए आप छू सके उतना गरम होना चाहिए, अब इसमें जाएगा दो टी स्पून अजवाइन, इसे हमें क्रश करके डालना है ताकि अजवाइन का स्वाध और बढ़ जाए, अब हम इसे मिक्स करके एक डो बनाएंगे, अभी हमें पानी का यूज नहीं करना है, सिर्फ हमें इसे तो इसमें मैंने डाला है बटर, एक क्यूब और इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे, तो ये डो अच्छे से बन गया है, लेकिन मुझे ये थोड़ा हार्ड लग रहा है, तो इसमें मैं डालूंगी एक टी स्पून पानी, थोड़ा सा ही पानी हमें आड करके इसे अच डो को मोल में डालेंगे, जितना हमें चाहिए उतना ही हमें लेना है, और जो बाकी डो है उसे हमें ढख कर रखना, ताकि जो डो की उपर की परत है वो हाड़ ना हो जाए, अब हम यहाँ पे लेंगे एक डिश, इसे मैंने ऑईल से ग्रीस कर लिया है, इसके उपर कुछ इस डो डालते ही बबल आते हैं, मतलब हमारा जो आईल है वो अच्छे से रेडी हो गया है, चकली तलने के लिए, अब इसमें एक एक करके हम चकली डालेंगे, चकली डालते ही तुरंथ हमें जारा नहीं डालना है, अधरवाइट चकली जो है वो तूट सकती है, जब तक यह ब कीसे हम सारी चकली रेड़ी कर लेंगे, तो सारी चकली हमारी रेड़ी हो गई है, अभ मैं आपको दिखा देती हूं कि हमारी चकली कितनी क्रिस्पी हो गई है तो देखा फ्रेंड्स हमारी बटर चकली कितनी क्रिस्पी हुई है तो आप भी इसी दीवाली में इसे जरूर ट्राय करें आप सब को बहुत पस्त आएगी तो इसे लाइक करें अभी तक चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया तो सबस्क्राइब करें बेल आइकन क्लिक करें ताकि आने वाई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले तेंक यू